जब भी हमारी हथेली में ये उंगलियों के जो तीसरे पोरवे हैं, इनमें इस प्रकार से छिद्र दिखाई दे और सारी उंगलियों में दिखाई दे, तो ये धन के मामले में बड़ा प्रभाव डालती हैं व्यक्ति के जीवन में। ऐसे लोगों के हथेलियों में पैसा नहीं रुकता है, ये खर्चीला स्वभाव दिखाता है, बहुत ज़्यादा खर्चा ऐसे लोगों का हो जाता है। और धन के मामले में तीन चीज़ों में से एक या दो चीज़ जीवन भर रहती है। या तो धन के मामले में संघर्ष रहता है, या तो बहुत ज़्यादा खर्चीला स्वभाव रहता है, या जिस धन के महत्व को व्यक्ति समझ ही नहीं पाता है। लेकिन इन तीन चीज़ों में से एक या दो चीज़ आपके जीवन में रहेंगी ही रहेंगी। तो इसके लिए मैं उपाय दे दूँगा, उन उपायों को करेंगे तो कुछ हद तक इसका फायदा होगा। दूसरी बात, अगर हम हथेली में देखते हैं आपकी, तो आपकी मस्तिष्क रेखा इस प्रकार से दिखाई दे रही है, बहुत लंबी है, तो बौद्धिक स्तर बहुत अच्छा है, लेकिन चंद्रमा का बहुत ज़्यादा इस पर प्रभाव पड़ रहा है। आप देखेंगे चंद्रमा मतलब मन का कारक जो है उसको चंद्रमा कहते हैं। तो यहाँ पे क्या हो रहा है कि इस अवस्था में प्रायो आप बहुत ज़्यादा सोचने वाले व्यक्ति बन गए हैं, हर समय कुछ ना कुछ सोचते रहते हैं, ज़्यादातर आप हमेशा कल्पनाओं में डूबे रहते हैं। और आपका मन जो है, क्योंकि चंद्रमा भी यहाँ पे कमजोर स्थिति में है, अनबैलेंस स्थिति में है, और मस्तिष्क रेखा सीधा चंद्रमा पे मिल रही है, तो मन की एकाग्रता को ये भंग कर रहा है, मन की एकाग्रता नहीं हो पा रही है। हाँ, ये बात जरूर है, सफलता आप अपने जीवन काल में पाएँगे, इसमें कोई जो है दो राय नहीं है, लेकिन कब पाएँगे अन्य रेखाओं को देख के मैं बताता हूँ। चंद्रमा जब तक बहुत ज़्यादा अनबैलेंस रहेगा, आपका मन बहुत ज़्यादा कल्पनाओं में डूबा रहेगा और ऐसा भी स्थिति रहेगी कि आप कुछ समय तक केवल कल्पनाओं में ही जीवित रहने वाले व्यक्ति रहेंगे। उसका परिणाम आउटपुट निकलने वाला नहीं है, ये चीज़ें यहाँ पे दिखा रही है। दूसरी बात अगर हम देखें, यहाँ पे आपकी करियर और धन की रेखा देखें तो इस तरह से निकलती हुई चंद्रमा से निकल रही है और शनि पर्वत को भी लगभग पार करती हुई दिखाई दे रही है। बहुत लंबी है, अच्छी है, अच्छा है वैसे, लेकिन जब भी ये धन और करियर की रेखा, इसको भाग्य की लकीर भी कहते हैं, ये चंद्रमा से निकल करके अपने स्व स्थान शनि भाग्य स्थान की तरफ जाती है, तो ये बहुत ज़्यादा मेहनत कराती है, बहुत ज़्यादा संघर्ष कराती है, तब जाके बयालीसवें से लेके पैंतालीसवें वर्ष के आसपास व्यक्ति को कहीं जाकर चैन मिलता है और पैंतालीसवें वर्ष के आसपास ये भाग्योदय कराती है। लेकिन इसकी एक खासियत है, अगर ये सही तरीके से हो तो ये क्या करती है कि आपके इकतालीसवें वर्ष से ऐसी स्थितियाँ व्यक्ति के जीवन में लाती है कि व्यक्ति के पास प्रत्येक दिन पैसा आता है। आपके पास भी आएगा, ऐसा नहीं कि नहीं आएगा। जैसे ही आप अड़तीसवें वर्ष में प्रवेश करेंगे, थर्टी एट ईयर में, कहीं ना कहीं आपके जीवन में आर्थिक स्थिति मजबूत होने बैठ जाएगी, ये बात निश्चित है। आपके कार्यों में डेवलपमेंट शुरू हो जाएगी, आपकी सोच का दायरा बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा और इसका लाभ आपको बहुत अच्छा मिलेगा। थर्टी नाइन में प्रवेश करेंगे तो इसका थोड़ा सा और ज़्यादा आपको फ़ायदा होगा। फोर्टी में प्रवेश करेंगे और ज़्यादा फ़ायदा होगा। लेकिन इकतालीसवें वर्ष से ऐसी स्थिति आ रही है कि प्रत्येक दिन पैसा आएगा। हाँ, इनकी वजह से हो सकता है पैसा रुक नहीं पाए, खर्चा बहुत हो जाए, लेकिन आएगा। अब कितना आएगा आपके मस्तिष्क शक्ति और योग्यता के अनुसार आएगा, लेकिन आएगा। फिर यहाँ पे देखेंगे तो एक रेखा जो यहाँ है अंत में दो भागों में विभक्त हो रही है। तो ये बात तो जरूर है कि व्यक्ति कई क्षेत्रों से अर्थोपार्जन करने का प्रयास कर रहा है, ये बात निश्चित दिखाई दे रहा है। अब अब इकतालीस से लेके पैंतालीस के बीच में ये भी दिख रहा है कि अगर आप सही डिसीजन लेके चले, योजना बनाकर जीवन में चले और कुछ ज्योतिषीय उपाय अगर आप करते हैं तो इकतालीस से पैंतालीस के बीच में वाहन का भी सुंदर सुख दिखाई दे रहा है आपको। अगर अपने घर का सुख प्राप्त नहीं हुआ तो या तो अपने घर का सुख प्राप्त हो जाएगा या उसकी आप नींव रख लेंगे, ये भी दिखाई दे रहा है। इकतालीस से पैंतालीस के बीच में ये भी दिख रहा है कि आपका जो करियर का मामला है वो भी थोड़ा सा एक सुटेबल अवस्था में आने शुरू हो जाएगा, इससे आपको लाभ होगा। और पैंतालीसवें वर्ष के आसपास यहाँ पे निश्चित तौर पे पूर्ण भाग्योदय दिखाई दे रहा है। फिर छप्पनवें वर्ष के बाद दोबारा भाग्योदय दिखाई दे रहा है, इसके लिए बहुत अच्छे है। लेकिन जब ये रेखा इस तरह से इसको पार कर लेती है तो ये केवल और केवल जीवन में उतार चढ़ाव और संघर्ष की स्थिति को देता है, ये बात निश्चित है। अब इस चीज़ को ठीक करने के लिए आपको क्या करना है, एक प्रकार का प्राणायाम है, मैं आपको दे रहा हूं, उस प्राणायाम को जरूर करें। अब एक स्थिति और दिखाई दे रही है, आप अपने हाथ को थोड़ा बहुत गहराई से देखें तो यहाँ पे ये अंगूठे में एक कोबड़ दिखाई दे रहा है। ये कोबड़ बोलता है कि व्यक्ति के अंदर विचारशीलता है, व्यक्ति के अंदर बहुत अच्छी बुद्धिमत्ता है, ज्ञान बहुत अच्छा है, नॉलेज बहुत अच्छा है, लेकिन उस नॉलेज को व्यक्ति जो है इस धरातल पे फायदा नहीं उठा पा रहा है, ठीक है ना। और इस समय ये केवल और केवल आपके जीवन काल में संघर्ष को दिखा रहा है, कई बार धन हानि को दिखा रहा है और ये कह रहा है कि बयालीसवें वर्ष से पहले व्यवसाय करोगे तो बड़ा सोच समझ कर करना है, ये व्यवसाय में नुकसान को दे सकता है। और यदि आप व्यवसाय करते भी हैं अपने पूरे जीवन में तो पार्टनरशिप में कार्य न करें। एक बात का ध्यान रखें, खूब मेहनत के बाद ही आपके पास धन आएगा और ख़ासकर जीवन में धन कमाने की जो अच्छी स्थिति है वो थोड़ी सी लेट बन रही है यहाँ पे। हाँ, बयालीसवें वर्ष की आयु से चीज़ें थोड़ा थोड़ा ठीक ठाक होने बैठ जाएंगी और छप्पन वर्ष की आयु के बाद पुनः बहुत अच्छा समय आपका आएगा। लेकिन जैसे जैसे आपकी उम्र बढ़ेगी, पीठ का दर्द है, घुटने का दर्द है और कमर की प्रॉब्लम है, इसकी संभावना भी यहाँ पे दिखाई दे रही है। तो इसके लिए आपको थोड़ा सा जो है प्राणायाम वगैरह, योगा वगैरह जरूर करना चाहिए। इसमें कोई किसी पंथ विशेष का, धर्म विशेष का नहीं है। प्राणायाम, योगा हर व्यक्ति कर सकता है। तो जीवन को अगर सही स्थिति में पहुंचाना है आपको तो योगा वगैरह जरूर करें। अब मेन चीज है वर्तमान में राहु की लकीर, इस पे भी हम चलते हैं। उससे पहले आप लोगों से एक चीज कहना चाहता हूं, एक सूचना देना चाहता हूं। यदि आप भी जो भी ये वीडियो देख रहा है, आप भी अपनी हथेलियों के रहस्यों को जानना चाहते हैं, इन लकीरों के महत्व को जानना चाहते हैं, इनके परिणाम को जानना चाहते हैं, तो व्हाट्सअप करें मेरे व्हाट्सअप नंबर पे, और मेरा नंबर है eight seven double zero six three double one two eight. क्या है? Eight seven double zero six three double one two eight. इस पे अपने हाथ की साफ सुथरी फोटो खींचे, अपना नाम लिखें, अपनी लगभग जो उम्र है वो लिखें और जो आपके ज़रूरी सवाल हैं वो लिखें। मैं आपको उसी समय डेट दे दूंगा और उस डेट को आपकी हथेली का पूरा विश्लेषण करके आपको भेज दूंगा उसका लिंक, और जो भी उपाय निकलेंगे उन उपायों को ऑडियो के माध्यम से आपके व्हाट्सएप पे और लिख करके दोनों तरीके से दे दूंगा। ठीक है जी, ये रही आपकी बहुत ज़रूरी पते की बात। अब चलते हैं यहाँ पे राहु की तरफ, फिर ले लेते हैं आपके सवालों को। यहाँ पे देखेंगे तो इस तरह से एक रेखा आती हुई दिखाई दे रही है जो यहाँ पे इस प्रकार की चीज़ों को दिखाई दे रही है। तो मारक राहु का प्रभाव यहाँ पे स्पष्ट दिख रहा है। ये सबसे पहले आपकी जीवन की लकीर को काट रही है, तो इसका मतलब है सबसे पहले इसका प्रभाव आपकी जीवन पे पड़ रहा है। कदम कदम पर कहीं ना कहीं मुश्किलों का आपको सामना करना पड़ रहा है। फिर देखिएगा ये सूर्य की लकीर को काट रही है यहाँ पर, तो सूर्य की लकीर को काटना का मतलब होता है कि यश का न मिलना। जिस भी कार्य को आप करो वो कार्य सफल नहीं हो पाता है, परेशानियाँ बढ़ती चली जाती हैं, उन परेशानियों का अंत नहीं हो पाता है और व्यक्ति उलझा सा रहता है, कन्फ्यूजन में, दुविधा में, उलझन में इस तरह से रहता है और उसकी जो निर्णय लेने की ताकत है वो क्षीण हो जाती है। वो डिसीजन लेने की ताकत व्यक्ति की वो क्षमता नहीं रह पाती है। अब यहाँ पे ये करियर और धन की रेखा को भी बाधित कर रहा है, तो पैसे रुपए को लेके, रोटी रोजगार को लेके, आजीविका को लेके हर जगह आपको बड़ा उतार चढ़ाव झेलना पड़ रहा है। और फिर ये मस्तिष्क रेखा का भेदन कर रही है, तो इसका मतलब है ये कहीं ना कहीं आपको तनाव भी दे रही है, बहुत ज़्यादा सोचने को मजबूर कर रही है, मन की एकाग्रता को भी भंग कर रहा है। अब यहाँ पे जब इस प्रकार का चिन्ह बन जाता है, फिर ये क्या करता है, अगर आप नौकरी कर रहे हैं तो नौकरी में अड़चने डालेगा या नौकरी से आपको बर्खास्त कर लेगा। अगर आप व्यापार कर रहे हैं, व्यापार में या तो हानि हो जाती है ऐसी स्थिति में, या व्यापार जो है बहुत निचले स्तर पे पहुँच जाता है। अगर इसमें थोड़ा संभल भी गए व्यक्ति, फिर ये क्या करता है कि कहीं ना कहीं जो है ये कर्जे में डाल देता है। व्यक्ति कर्जे के दलदल में फंस जाता है और वहाँ से उबरना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। अगर आप किसी तरह से इसमें भी नहीं फंसे तो फिर ये क्या करता है कि धन हानि कराता है। अगर ये भी नहीं हुई है, फिर ये क्या करता है कि आपको वाद विवाद में फंसा लेता है। करा किसी ने, भरा किसी ने, और कहीं ना कहीं कोर्ट कचहरी का मामला भी ये बना लेता है। अगर ये भी नहीं हुआ है तो फिर व्यक्ति को बड़ा सावधान रहना चाहिए। जब कुछ नहीं हुआ है तो, या बहुत कम स्थिति में हुआ है, फिर ये रहस्यमयी बीमारी आपको देता है। पता नहीं चलता है कि बीमारी क्या है, कहाँ से आई है, इसका इलाज क्या है, और लंबे दौर तक व्यक्ति उस बीमारी से जूझता रहता है। ठीक है ना। तो राहु का उपाय करना बहुत ज़रूरी होता है, तो मैं दे दूँगा, आप ज़रूर करें, आपको लाभ होगा। अब सीधा सीधा चलते हैं आपके सवालों पर। वैसे बहुत कुछ है देखने को, लेकिन पहले सवाल लेता है।
पहला प्रश्न आप लिखते हैं, दोनों प्रश्नों को एक ही साथ मैंने मिला लिया है। काम की परेशानी जारी है, काम मिल नहीं रहा है। देखिएगा, ये तो मैंने पहले ही देख लिया है। एक तो इसकी वजह से कि बहुत ज़्यादा खर्चा व्यक्ति का हो जाता है, पैसा व्यक्ति के हाथ में रुकता नहीं है, ठीक है ना। दूसरा, ये रेखा करियर और धन की रेखा, ये आपकी बहुत अच्छी नहीं है। और तीसरा, ये इस कारण से कहीं ना कहीं जो है जीवन में काम मिलने में बहुत ज़्यादा परेशानी हो रही है, आपको काम नहीं मिल पा रहा है। और इसका एक और चीज़ भी है, यहाँ पे अगर आप देखेंगे इस सूर्य को, तो सूर्य की स्थिति आपकी बहुत ज़्यादा डवाडोल है। जब इस प्रकार से सूर्य की स्थिति व्यक्ति की रहती है हथेली में, तो व्यक्ति जो प्रयास कर रहा होता है, जो मेहनत कर रहा होता है, उन प्रयासों में व्यक्ति को पूरी सफलता नहीं मिल पाती है। कई बार तो जीरो सफलता मिलती है। जो व्यक्ति के अंदर क्वालिटी है, जो व्यक्ति के अंदर योग्यता है, उस तरह से चीज़ें उभर कर नहीं आ पाती हैं, निखर के नहीं आ पाती हैं। ऐसे में व्यक्ति जो मेहनत कर रहा होता है, जो परिश्रम कर रहा होता है, उसको उसका पूरा श्रेय या क्रेडिट नहीं मिल पाता है। ऐसे में व्यक्ति जो जो हम कहते हैं कि आ, ऐसे में व्यक्ति अगर व्यापार की तरफ जाता है तो व्यापार में उसको वो विस्तार नहीं मिल पाता है, वो फैलाव नहीं मिल पाता है, वो नाम और यश नहीं मिल पाता है, जिसके लिए उसने आ, सारा कुछ दांव पे लगा के और व्यापार में आया था। ऐसे में अगर आप नौकरी कर रहे हो तो नौकरी में वो ग्रोथ नहीं मिल पाती है जिसके लिए आपने अपने आप को खपा लिया है, और धन की स्थिति भी बहुत ही खराब ऐसी में रहती है। तो सूर्य भी आपका जो है इसका मुख्य कारण है। दूसरा सवाल है, आपने लिखा है जिंदगी में आगे किस्मत में पैसा है या नहीं है। पैसा आपकी किस्मत में है, ये आपकी करियर और धन की रेखा कह रही है एक, जो मैंने बताया। दूसरा, आपकी ये रेखा जो है ये है आपकी बुद्धि की रेखा। ये रेखा आयु को बढ़ाने वाली रेखा है, निश्चित तौर पे सफलता को दिखाने वाली रेखा है। और व्यवसाय इत्यादि चीज़ें का काम व्यक्ति करे तो इसका प्रभाव छूटने के बाद व्यवसाय में तरक्की को भी दिखा रही है, और कहीं ना कहीं बोलने के ढंग के कारण व्यक्ति जीवन में धन कमाएगा, इसको भी दिखा रही है। तो आगे पैसा तो है, लेकिन बचेगा या नहीं बचेगा ये कहना मुश्किल है, क्योंकि मैं कुछ उपाय दूंगा, उसको नहीं किया तो बचना मुश्किल है, नेचुरल तरीके से तो नहीं बच सकता है।
पैसा कितना भी आ जाए आपके हाथ में जो है पैसा बचना नहीं लिखा हुआ है, लेकिन उपाय करने से इसका फायदा होता है और निश्चित तौर पे परिणाम बहुत अच्छे आते हैं। अब आपने लिखा है तरक्की है या नहीं जिंदगी में। तरक्की बहुत अच्छी है और मैंने गिनाया भी है कि अड़तीसवें वर्ष से आपका जो है शुरुआत अच्छी दिखाई दे रही है। उसके बाद जो है उनचालीस है, चालीस है, इकतालीसवें वर्ष से तो बहुत ही अच्छा है, बयालीसवें वर्ष से तो शानदार है, पैंतालीसवें वर्ष के आसपास तो पूर्ण भाग्योदय आपकी स्थिति यहाँ पे दिख रही है। फिर छप्पनवें वर्ष के बाद भी भाग्योदय बहुत अच्छा दिखाई दे रहा है, बुढ़ापा भी बहुत अच्छा है, ठीक है ना। जिंदगी में तरक्की है, लेकिन कुछ सहजता से, सरलता से आपको चलना होगा और कुछ योजना बनाकर चलें तो आपको लाभ होगा। अब आपने लिखा है आउट ऑफ इंडिया, बाहर देश का पैसा है क्या हाथ में? बिल्कुल है, बाहर देश का पैसा है और उसकी लकीर बहुत शानदार है। आप देखेंगे तो निम्न मंगल से एक रेखा आकर के सूर्य पर्वत पे आ रही है। ये यही दिखाता है कि आने वाले समय में व्यक्ति को बाहर से भी धन आएगा। अब कितना आएगा आपके मस्तिष्क शक्ति और योग्यता के अनुसार आएगा, लेकिन आएगा जरूर। दूसरी बात, जीवन रेखा देखें इस तरह से जा रही है और फिर यहाँ सूर्य की रेखा से यहाँ पे मिल रही है और अंत में इस प्रकार की लकीरें यहाँ पे स्पष्ट दिखाई दे रही है। इसका मतलब है कि अपने जन्म स्थान से दूर व्यक्ति तरक्की करेगा, कामयाबी हासिल करेगा। जन्म स्थान में रहकर व्यक्ति एक बहुत साधारण व्यक्ति बनकर रह जाएगा, लेकिन कर्म बहुत अच्छे करेगा, अंत में मोक्ष दिखाई दे रहा है। दूसरी बात, मणिबंध में केवल दो रेखाएँ विकसित होती हुई दिख रही है। खुद की मेहनत और खुद के परिश्रम से ही व्यक्ति अपने जीवन काल में सफल होगा, लेकिन प्रारंभिक जीवन व्यक्ति का कम से कम 35 ईयर तक का यहाँ पे दिखाई दे रहा है। जीवन में थोड़ा संघर्ष भी रहेगा, उतार चढ़ाव भी रहेंगे, कई बार अस्थिरता का सामना भी करना पड़ेगा, लेकिन बाद में जब से भाग्योदय की स्थिति अच्छी आ रही है 38 ईयर से, इसी संघर्ष की बदौलत व्यक्ति हर सुख को पाएगा, हर सुख का भोग करेगा। ये बहुत अच्छी चीजें यहाँ पे दिख रही हैं। अब आपने फिर लिखा है काम के लिए आउट ऑफ इंडिया जाना पड़ेगा क्या?
जा सकते हैं, लेकिन अभी क्या है, वर्तमान में कम से कम दो सालों तक या पंद्रह महीने तक जितना आप रुक सके आप रुक जाइएगा, क्योंकि इस टाइम जो चंद्रमा है आपका, जो मन का कारक है और जो कहीं ना कहीं जो है आपकी यात्रा का कारक भी है, और आपका जो सूर्य है जो सरकार का कारक है, आपके धन का कारक है, आपके यश का कारक है, दोनों अनबैलेंस है। तो इस टाइम तक रुकिए आप, क्योंकि बाहर जाना आपको बहुत ज़्यादा कठिनाइयों में अभी डाल सकता है, लेकिन उसके बाद जा सकते हैं, ये पूरा दिखाई दे रहा है। अब आपने लिखा है पैसा बहुत खर्चा होता है, पैसा हाथ में रुकता नहीं, ये तो मैंने पहले ही बता दिया है, इनको देख के ही बता दिया है मैंने, ठीक है ना। अब आप लिखते हैं मेरी तबीयत कभी ठीक रहती है कभी खराब रहती है, इसका कारण आपका जो है राहु की स्थिति है और नेगेटिव ऊर्जा जो हाथ में दिखाई दे रही है वो है। मैं जो जो सोचता हूँ क्या वो हर चीज़ में ज़िंदगी में करूँगा क्या? देखिएगा आप बहुत बड़ी बड़ी चीज़ें सोच रहे होंगे, तो इतना हथेली में है कि नहीं है, आप क्या सोच रहे हैं वो मैं मुझे नहीं पता, लेकिन कुछ चीज़ें आप अपने जीवन काल में ज़रूर कर पाएंगे और वो चीज़ें मैंने आपको पहले ही बता दी है। तो अब आपके सवाल समाप्त होते हैं, पुनः हम हथेली में आते हैं, ठीक है। ये उंगली कहीं ना कहीं झुकी हुई दिखाई दे रही है इस तरफ, तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है कि धार्मिक भावनाएं आपके अंदर बहुत ज़्यादा रहेंगी। आप जिस भी धर्म को मानते होंगे उसकी धार्मिक भावनाएं आपके अंदर बहुत अच्छी रहने वाली है, ये इसको बता रहा है। ये उंगली पूरी तरह से झुक रखी है इसकी तरफ, अब ये जुपिटर की तरफ झुकी हुई है, इसका फायदा अच्छा होता है। ऐसे लोगों को बहुत ज़्यादा मेहनत वाला या जिसको कहते हैं भागा दौड़ी वाला काम नहीं करना पड़ता है। बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ी, लेकिन बैठे बिठाया एक ही जगह पे ज़्यादातर ऐसे लोगों को काम मिलता है और ये अच्छा चिन्ह है इसका झुकना। ये भी इसी तरह से झुकती हुई दिखाई दे रही है इसकी तरफ। हाँ, इसके अच्छे गुण इसमें आ रहे हैं। इसका मतलब है कि व्यक्ति यश पाने की चाह रखता है, नेम फेम पाने की चाह रखते हैं और अपने कार्यों में विस्तार हो जाए, अपने कार्यों में फैलाव हो जाए, एक ब्रांड बनकर उभर जाए, इसकी चाहत व्यक्ति के जीवन में रहती है, मन में रहती है। अब यहाँ पे देखेंगे तो बृहस्पति की उंगली है और सूर्य की उंगली दोनों बराबर हैं, दोनों मिडिल फिंगर से छोटी है। धन और यश की भूख है, पैसा और सम्मान बहुत जरूरी हो गया है और जीवन का मात्र लक्ष्य भी अभी यही दिखाई दे रहा है। अच्छा भी है, अब यहाँ पे सबसे छोटी उंगली देखिए आप, तो ये उंगली भी पूरी तरह से झुक रखी है इसकी तरफ। धन कमाने की ललक बहुत ज़्यादा है, लेकिन ये इसके पहले पूर्व तक नहीं पहुँच पा रही है। तो धन के प्रबंधन में, कागजों के रखरखाव में, अकाउंटेबिलिटी में, फाइलिंग में और कम्युनिकेशन स्किल्स में काफ़ी कमी दिखाई दे रही है। इन कमियों को दूर करने के लिए यहाँ तक अपना नाखून बढ़ाएंगे तो बड़ा लाभ होगा, ये भी स्पष्ट स्थिति में दिखाई दे रही है। अब एक चीज़ देखिएगा यहाँ पे, बहुत सरलतम है, बहुत अच्छा है। सभी उंगलियों का झुकाव देखोगे आप तो जुपिटर की तरफ दिखाई दे रहा है। स्वतंत्र विचारधारा का व्यक्तित्व है आपका, लेकिन अपनी ही बातों को मनवाने वाली इच्छा भी दिखाई दे रही है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे लीडरशिप की क्वालिटी जनरेट हो रही है और सभी ग्रह जुपिटर से, सभी प्लेनेट जुपिटर से प्रभावित हो रही है और जुपिटर सबसे बड़ी चीज है। तो ऐसी स्थिति आपके हाथ में यहाँ पे दिखाई दे रहा है। लेकिन आप जिस दिशा की तरफ जा रहे हैं वो क्या सही है मार्ग, या आप भटक गए हैं, इसको कैसे देखेंगे हथेली में देखिएगा। ये आपकी सभी उंगलियों में आप ध्यान से देखें तो ऊपर की ओर जाती हुई रेखाएं हैं। इसका मतलब है एक फ्रेंडली नेचर वाला व्यक्तित्व रहेगा आपका, मानी व्यवहारिक रहेंगे और जिस राह पे आप चल रहे हैं वो एकदम बढ़िया है, तो आप सही मार्ग पे चल रहे हैं, ये आपको बहुत अच्छा आपकी हथेली दिखा रही है। अब ये बताता है कि एक सुखद जीवन जीने की चाह व्यक्ति के अंदर है और केवल चाह नहीं है, सुखद जीवन जीने के लिए व्यक्ति प्रयत्नशील भी है और इसका आगे चलकर लाभ दिखाई दे रहा है। अब यहाँ पे देखेंगे आप तो ये आपकी हृदय रेखा है। हृदय रेखा अंत में दो भागों से जब विभक्त होती है तो ऐसा व्यक्ति पेरेंट्स की सेवा करने का मन ऐसे व्यक्ति के अंदर रहता है। ये जब बृहस्पति को बिल्कुल छू रही हो, आगे नहीं बढ़ रही हो, तो सुबह उठते ही तीन चीज़ों पे व्यक्ति का एकदम ध्यान जाता है। उठते ही सबसे पहले धन के मामले में, दूसरा अपने फिजिकल बॉडी की तरफ और तीसरा कामुकता की तरफ व्यक्ति का मन जाता है। अब यहाँ पे देखेंगे जब ये रेखा इस तरह से हृदय रेखा में मिले और हृदय रेखा से आगे न बढ़े और बृहस्पति इस तरफ झुक रहा हो, तो कहीं ना कहीं व्यक्ति को जो दाम्पत्य जीवन के चरम सुख का भोग है उसके बीच में परिस्थितियां घेरती हैं।
अब यहाँ पे मस्तिष्क रेखा के बारे में हमने बता दिया है, जीवन रेखा के बारे में बता दिया है। सूर्य रेखा जब इस प्रकार से आती है तो इसका लाभ बहुत अच्छा होता है व्यक्ति के जीवन में, लेकिन जब सूर्य बिल्कुल कमजोर हो तो इसका कोई भी लाभ व्यक्ति को प्राप्त नहीं होता है। सूर्य को कैसे ठीक करें? प्राणायाम द्वारा, ठीक है ना, ये मैं आपको दूंगा। जब भाग्य रेखा के बारे में भी मैंने बता दिया है, इस रेखा के भी बारे में बता दिया, इस रेखा के भी बारे में मैंने स्पष्ट तरीके से यहाँ पे बता दिया है। एक रेखा आप देखेंगे यहाँ से निकल कर जा रही है, ठीक है ना। इस रेखा का फल आपको कहीं ना कहीं जो है बहुत बाद में मिलेगा, तो तब ग्रहों की स्थिति बदल चुकी होगी, तो उस टाइम इसका हम विश्लेषण करेंगे। एक रेखा इस तरह से जा रही है और यहाँ पे इस प्रकार से वर्ग बन रहे हैं। वर्ग बहुत अच्छा है। व्यक्ति गरीब परिवार में भी जन्म लेकर अपनी मेहनत के बल पे टॉप स्तर पे पहुंचता है और अपने क्षेत्र में अच्छा ज्ञान रखता है। ये रेखा भी बहुत अच्छी है, लेकिन सब कुछ देते हुए भी ये थोड़ा सा जो है लापरवाही के गुण देगी, उससे बच के रहना है। यहाँ पे रेखाएं बहुत सुंदर दिखाई दे रही है। अपने कार्य के प्रति जुझारूपन ज़्यादा रहेगा। जिस कार्य को हाथ में ले लेंगे जब तक पूरा नहीं होता तब तक छोड़ेंगे नहीं, और ये क्वालिटी आपको बहुत अच्छी स्थिति में पहुंचाएगी। शुक्र बहुत अच्छा है, पीछे की तरफ झुका हुआ दिखाई दे रहा है, घूमने फिरने के बहुत ज़्यादा शौकीन रहेंगे। शुक्र बहुत अच्छा है, आगे इसका लाभ बहुत अच्छा मिलेगा, ऐश्वर्य मिलेगा, चकाचौंध स्थिति मिलेगी और ग्लैमर की ओर ज़्यादा अट्रैक्ट रहेगा। ये भी स्पष्ट दिखाई देता हुआ यहाँ पे नजर आ रहा है। लेकिन अगर हम यहाँ पे दूसरी तरफ देखें तो इसमें अगर देखेंगे तो जाल बना हुआ दिख रहा है। इसका मतलब है कि वर्तमान में व्यक्ति किसी चीज़ को लेके बहुत ज़्यादा सोच रहा है, चिंता भी कर रहा है, बहुत ज़्यादा मेहनत परिश्रम करने के बाद भी यहाँ पे जो है अभाव की स्थिति दिखाई दे रही है। निम्न मंगल देखें, ठीक ठाक है, उच्च मंगल भी बहुत अच्छा है, पराक्रम बहुत अच्छा रहेगा और एनर्जेटिक स्वभाव बना रहेगा। बृहस्पति थोड़ा सा नीचे की तरफ देख रहा है, करीबन साल भर तक परिवार को लेके हल्की फुल्की चिंताएं रह सकती हैं, लेकिन ज़्यादा जो है ये परेशान नहीं करेगा, लाभ देगा। शनि देखें तो शनि आपका बहुत अच्छा है, लाभ की स्थिति में है। सूर्य के बारे में हमने बता दिया है, छोटा काम भी करेंगे, नीम फीम पाने की इच्छा रहेगी। बुध की स्थिति भी बहुत अच्छी नहीं दिखाई दे रही है। हरी सब्जी है, हरे फल है और हरी दालें हैं, इनका सेवन जरूर करें। चंद्रमा की हमने बात कर ली है, जब चंद्रमा अच्छा होगा तो यात्रा का लाभ भी देगा, धन का भी लाभ देगा, तन और मन का भी अच्छा लाभ देगा।
देखा जाए तो मैंने आपकी हथेली का पूरा विश्लेषण करके आपको बता दिया है और उपाय थोड़ा सा मैं एक आ, आपको जो है ऑडियो के माध्यम से भेज रहा हूँ। एक योगा है, उसको ज़रूर करेंगे, आपको लाभ होगा। इस वीडियो में बस इतना ही। एक नई वीडियो के साथ पुनः उपस्थित होऊंगा, तब तक के लिए नमस्कार।